हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, हम लोग आज Political Science का जो हमारा Chapter 2 है फेडरलिज्म का दूसरा topic which is key features of federalism करने वाले हैं। और एंड दोस्तों, ये जो टॉपिक है हमारा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे पूरे 5 मार्कर के क्वेश्चन के आने की पॉसिबिलिटी होती है। अगर ये 5 मार्कर का क्वेश्चन होगा तो क्वेश्चन होगा describe the key features of federalism, right. और तब हमें पूरे के पूरे जो 7 पॉइंट्स हैं, 7 फीचर्स हैं फेडरलिज्म के, तब हमें लिखने होंगे। एंड दोस्तों, हम लोगों ने पिछले, अ, वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था कि फेडरलिज्म क्या होती है, तो उसको आई होप कि एक्सप्लेनेशन, अ, उसके बारे में देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग समझते ही हैं। अ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि, अ, फेडरलिज्म क्या होता है। इसके 3 या 4 की पॉइंट्स हैं, आप लोग जानते हैं, तो इसे कमेंट करके ज़रूर, अ, बताएं। एंड चलिए हम लोग आप आगे बढ़ते हैं आज। तो we are going to study key features of federalism. तो as we discussed there are 7 features of federalism and सबसे पहला फीचर तो यही है कि फेडरलिज्म में there are 2 और more levels of the government. इसको लेवल्स भी बोलते हैं और टीयर्स भी बोलते हैं। आइए देखते हैं। So first point is there are 2 और मोर लेवल्स और टीयर्स ऑफ द गवर्नमेंट। अगर फेडरेशन है तो उसके 2 या 2 से ज़्यादा। कैसे 2 या 2 से ज़्यादा? जैसे आप लोग, अ, जानते हैं कि पिछले वीडियो लेक्चर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि भाई पहला लेवल हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट का, दूसरा लेवल हो गया जो रीजनल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का, जिसे इंडिया में स्टेट गवर्नमेंट्स बोलते हैं, एंड तीसरा हो गया लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स, जिसमें आती है हमारी पंचायत्स एंड म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस या म्यूनिसिपैलिटीज इन अर्बन एरियाज। ठीक है, दूसरा फीचर क्या है फेडरलिज्म का? दूसरा फीचर है different tiers of government govern the same citizen. ये वाला हम लोग समझते हैं कि चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, चाहे वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी एमसी, अ, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हो, जैसे दिल्ली में एमसीडी है और बॉम्बे में बीएमसी है, उसी तरह से जैसे लखनऊ में लखनऊ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, तो अलग-अलग सिटी में अलग-अलग म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होती हैं, राइट। ये वाला हम लोग समझते हैं कि different different tiers of the government govern the same citizen. कैसे, ये थोड़ा सा समझने में, आ, थोड़ा सा चैलेंज आता है, देखते हैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल।
कोई इंडिविजुअल राजस्थान में रहता है, राइट, कोई इंडिविजुअल राजस्थान में रहता है, अब मान लीजिए उसको पासपोर्ट बनवाने जाना है, राइट, पासपोर्ट बनवाने जाना है तो कहाँ जाएगा? जाहिर सी बात है पासपोर्ट कौन देखता है? पासपोर्ट से related issue ministry of external affairs देखती है, जो which comes under government of India. तो उसको ministry of external affairs regional passport offices होते हैं, वहां जाना होगा, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑफिस में जाना होगा, जो रीजनल पासपोर्ट ऑफिस है, governed and conducted by government of India, right. अब उसी पर्सन को मान लीजिए कोई पड़ोसी से प्रॉब्लम हो गई या उसके घर में चोरी हो गई या कोई तंग कर रहा है उसे, तो कहाँ जाएगा? वही सेम पर्सन जो राजस्थान में रह रहा है कहाँ जाएगा? वो राजस्थान पुलिस के पास जाएगा। ये किसके, किसका सब्जेक्ट हो गया? राजस्थान गवर्नमेंट का हो गया। पहला पासपोर्ट वाला एग्जाम्पल किसका था? वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का था। मान लीजिए आपको रेलवे, कोई पर्सन राजस्थान में ही रह रहा है, उसे रेलवे से ट्रेवल करना है और कुछ डिस्प्यूट हो गया उसका रेलवे से, उसको कंपेंसेशन लेना है, तो वो कहाँ जाएगा? रेलवे ऑफिसेज में जाएगा या कंज्यूमर कोर्ट्स में जाएगा? यानी रेलवे को कौन हैंडल करेगा? उसे जो भारत सरकार का जो रेलवे डिपार्टमेंट है वो हैंडल करेगा। अगेन वो पर्सन इंडिविजुअल किससे डील कर रहा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से डील कर रहा है, राइट। एंड अगर मान लीजिए कि जैसे हम लोगों ने पुलिस, पुलिस देख लिया, स्टेट गवर्नमेंट हैंडल करती है, वही पर्सन जो राजस्थान में रह रहा है, अगर मान लीजिए उसे अपने घर का नक्शा पास कराना है, आप लोग जानते हैं सिटीज में before we build our houses हमें नक्शा पास कराना होता है, या उसी सेम पर्सन को मान लीजिए बर्थ सर्टिफिकेट लेना है अपने बच्चे का या खुद के लिए बर्थ सर्टिफिकेट लेना है, तो वो पर्सन कहाँ जाएगा? जाहिर सी बात है वो जो लोकल म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन उसके ऑफिस में जाएगा। तो देखिए पर्सन एक ही है बट उस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के भी रूल्स एंड लॉज चल रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के भी रूल्स एंड लॉज चल रहे हैं, और जो लोकल गवर्नमेंट होती है म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जिसे हम लोग बोलते हैं उसके भी रूल्स एंड लॉज अप्लीकेबल हो रहे हैं। I hope आप लोगों को ये समझ में आया। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। राजस्थान का एग्जाम्पल नहीं, हम और भी किसी शहर का एग्जाम्पल ले सकते हैं, चाहे हम केरला का एग्जाम्पल ले सकते हैं। केरला में रहने वाला व्यक्ति भी इसी तरीके से है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स एंड लॉज अप्लाई हो रहे हैं उस पर, केरला गवर्नमेंट के भी होंगे और वहाँ की जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होगी, जो लोकल बॉडी होगी या जो लोकल कॉर्पोरेशन होगा उसके रूल्स भी अप्लाई हो रहे हैं, राइट। चलिए हम लोग दूसरा पॉइंट देखते हैं। तो I hope ये गवर्न द सेम सिटीजन वाला कॉन्सेप्ट हमारा आप लोगों को समझ में आया। तो देखते हैं, इसे पूरा करते हैं। Different different tiers of government govern the same citizens but each tier has its own jurisdiction. जैसे हम लोगों ने देखा कि भाई अगर रेलवे से रेलवे से जुड़ा मामला है या पासपोर्ट से जुड़ा मामला है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देखेगी, पुलिस से जुड़ा मामला है तो, या पुलिस से जुड़ा मामला या पब्लिक हेल्थ से जुड़ा मामला है तो स्टेट गवर्नमेंट देखेगी, बर्थ सर्टिफिकेट इशू कराना है या घर बनवाने के लिए नक्शा पास कराना है तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास हम जाते हैं। तो ये ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है? जो बेसिकली ज्यूरिसडिक्शन ना एक एरिया होता है, और ये एरिया हम दो तरह से समझ सकते हैं। ये area in terms of geographical boundary होता है या in terms of certain subjects होता है। जैसे सर्टेन सब्जेक्ट्स के में सर्टेन सब्जेक्ट्स एग्जांपल हम लोग वही लेंगे। अगेन पासपोर्ट बनवाना है तो इस पे, इस पासपोर्ट से रिलेटेड इश्यूज पे कौन लॉ बनाएगी? Government of India. रेलवे से जुड़े हुए इश्यूज पे या करेंसी से जुड़े हुए इश्यूज पे या फॉरेन रिलेशन से जुड़े हुए इश्यूज पे कौन लॉ बनाएगी? Government of India, right. तो आइए एक बार ज्यूरिसडिक्शन का डेफिनेशन देखते हैं जो हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, राइट। सो देखते हैं ज्यूरिसडिक्शन क्या है। ज्यूरिसडिक्शन क्या है? Jurisdiction is the area over which someone has legal authority. और ये एरिया क्या हो सकता है, जैसे हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया, ये एरिया हो सकता है in terms of geographical boundary. अब इसको हम लोग हमारे यहाँ जो पुलिस थाने होते हैं उसके एग्जाम्पल से समझते हैं कि अगर कोई क्राइम, मूवीज में आप लोगों ने जरूर देखा होगा कि अगर कोई क्राइम होता है तो कई बार होता है पुलिस, जो पर्टिकुलर पुलिस स्टेशन होता है, आप लोगों ने मूवीज में सुना होगा कि बोलते हैं नहीं ये तो हमारी ज्यूरिसडिक्शन में ही नहीं है। मतलब वो हमारे, वो क्या बोलते हैं कि ये जो क्राइम हुआ है वो हमारे जो ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें नहीं हुआ, उससे बाहर हुआ, यानी दूसरे पुलिस स्टेशन के ज्यूरिसडिक्शन में आएगा वो एरिया। तो एक बार फिर से समझते हैं, बेसिकली इसमें ना थ्री कीवर्ड्स अगर आप लोग याद कर लो तो ये जो ज्यूरिसडिक्शन का कॉन्सेप्ट है क्लियर हो जाएगा। ये थ्री कीवर्ड्स कौन कौन से हैं? पहला कीवर्ड है एरिया। ज्यूरिसडिक्शन मतलब एरिया, और ये area in terms of two things होता है, in terms of geographical boundary and in terms of certain kinds of subjects. आइए देखते हैं इसमें। So the area may be defined, area may be defined in terms of, in terms of geographical boundaries and in terms of certain kinds of subjects. जैसे सर्टेन काइंड्स ऑफ सब्जेक्ट्स में हम लोग समझें, वही वाला एग्जांपल लेते हैं कि अगर रेलवे से जुड़ा हुआ या पासपोर्ट से जुड़ा हुआ कोई इश्यू है तो government of India, right. Police से जुड़ा हुआ कोई इश्यू है या पब्लिक हेल्थ से जुड़ा हुआ कोई इश्यू है तो स्टेट गवर्नमेंट। बर्थ सर्टिफिकेट लेना है या घर बनवाने के लिए नक्शा पास कराना है तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। तो ये सब्जेक्ट्स हो गए, राइट। अब हम तीसरा देखते हैं। हाँ, एक चीज और देख लेते हैं, ओन ज्यूरिसडिक्शन हमारा क्लियर हो गया। In specific matters of legislation, taxation and administration. तो हम लोगों ने लेजिस्लेशन का क्लियर देख लिया है कि भाई वही रेलवे और पासपोर्ट वाला आएगा, तो लेजिस्लेशन हम लोगों ने देख लिया। हम इसे डिस्कस करते हैं टैक्सेशन। टैक्सेशन का सिंपल सा एग्जांपल आप लोग रिलेट भी कर पाएंगे, समझ भी पाएंगे कि अगर टैक्सेस, जो अलग अलग टैक्सेस होते हैं वो अलग अलग लेवल की गवर्नमेंट उसे कलेक्ट करती है। फॉर एग्जाम्पल अगर इनकम टैक्स पे करना है तो इनकम टैक्स से जुड़े मामलों को कौन डील करती है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, राइट। और अगर मान लीजिए हम लोग जब गाड़ी खरीदते हैं, राइट, हम लोग जब गाड़ी खरीदते हैं तो हमें रोड टैक्स जमा करना पड़ता है, तो रोड टैक्स कौन कलेक्ट करता है? स्टेट गवर्नमेंट करती है। दूसरा एक और एग्जांपल है, हम लोग जब हाउसेस खरीदते हैं, प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसमें स्टैंप ड्यूटी देनी होती है। स्टेप स्टैंप ड्यूटी कौन कलेक्ट करता है? स्टेट गवर्नमेंट करती है। उसी तरीके से।
उसी तरीके से जब हम लोग लोकल बॉडीज, ये जो लोकल बॉडीज होती हैं ये भी टैक्स कलेक्ट करती हैं। कौन सा टैक्स कलेक्ट करते हैं ये लोग? हाउस टैक्स या प्रॉपर्टी टैक्स भी बोलते हैं। तो हम लोगों ने जहां तक टैक्सेशन था, टैक्सेशन के क्या क्या एग्जाम्पल लिए, इनकम टैक्स अगर कलेक्ट करना है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेगी, अगर house tax and property tax collect करना है तो लोकल बॉडीज यानी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस करते हैं, राइट। और अगर रोड टैक्स कलेक्ट करना है या स्टैम्प ड्यूटी कलेक्ट करनी है तो स्टेट गवर्नमेंट्स करती हैं। एंड ये स्टैम्प ड्यूटी के बारे में आप लोग अपने डैड से या ग्रैंडफादर से जरूर डिस्कस करें, वो लोग और अच्छे से आपको समझाएंगे, right. Now third point, the jurisdiction. Now we have already known jurisdiction क्या है, जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया था तीन थ्री कीवर्ड्स अगर आप लोग याद रखें। जूरिस्डिक्शन का मतलब सिंपल मतलब हो एरिया, और ये एरिया दो टर्म्स में हो, हो सकता है। एरिया दो टर्म्स में, पहला क्या हो सकता है in terms of geographical boundary, दूसरा क्या हो सकता है in terms of certain subjects. Certain subjects जैसे हो गया रेलवे हो गया, पासपोर्ट हो गया, राइट, पुलिस हो गया, हाँ, ये सब सर्टेन सब्जेक्ट्स हैं जिसपे अलग अलग लेवल ऑफ गवर्नमेंट के को पावर होती है लेजिस्लेशन की, राइट। तो the jurisdiction of the respective level, respective levels और tiers of government are specified in the constitution. इसको समझते हैं। जो फेडरेशन होता है, यानी जो फेडरलिज्म का जो थर्ड की फीचर है कि जो अलग अलग गवर्नमेंट्स है, जैसे एक सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट्स या जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स हैं, उनका जो पावर एंड ड्यूटीज जो होती हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी लिखा होता है, यानी कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड होता है, राइट। इसे कंप्लीट करते हैं पहले। The jurisdiction of the respective levels और tiers of the government are specified in the constitution, so the existence and authority of each tier of government is constitutionally guaranteed. यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की मर्सी पे डिपेंड नहीं करती हैं स्टेट गवर्नमेंट्स इन फेडरलिज्म। तो थर्ड फीचर हमारा हो गया कि जो पावर्स एंड ड्यूटीज होती हैं डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट्स की, वो कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड होती हैं फेडरलिज्म में, राइट। तो अभी हम लोगों ने फेडरलिज्म के तीन की फीचर्स पढ़े हैं। कौन कौन से तीन की फीचर्स पढ़े हैं एक बार देख लेते हैं। पहला, टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती हैं। दूसरा, ये जो टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट्स होती हैं वो वो गवर्न करती हैं सेम सिटीजन्स को। तीसरा, हम लोगों ने पढ़ा कि जो टू या थ्री लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट्स होंगी उनकी जो पावर्स एंड ड्यूटीज होंगी वो कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड होगी। तो थ्री पॉइंट्स हमारे हो गए। आइए फोर्थ पढ़ते हैं। फोर्थ पॉइंट है हमारा, फोर्थ की फीचर है हमारा फेडरलिज्म का, the fundamental provisions of the constitution.
यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसे यूनिलैटरली न तो सेंट्रल गवर्नमेंट चेंज कर सकती है और न ही स्टेट गवर्नमेंट चेंज कर सकती है, मॉडिफिकेशन कर सकती है। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों की एग्रीमेंट जरूरी है। आइए इसे पूरा देखते हैं पहले। The fundamental provisions of the constitution can not be unilaterally changed by one level of government. Such changes require the consent of both, both the levels of government. यानी कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर में अगर कोई चेंज करना है तो ना तो अकेले सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है और ना ही अकेले स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है, दोनों का एग्रीमेंट होना जरूरी है, राइट। फिफ्थ, फिफ्थ हम लोग पढ़ रहे हैं, courts have the power to, ध्यान दीजिएगा आप लोग, interpret the constitution and the powers of different levels of the government. मान लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन के किसी प्रोविजन या लॉ को लेकर के कंफ्यूजन है या स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में लेकर के लड़ाई है, तो दोनों कहां पहुंचेंगे? सुप्रीम कोर्ट पहुंचेंगे और सुप्रीम कोर्ट एक्सप्लेन करेगी कि इस पर्टिकुलर लॉ का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, और जो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन होगा वो दोनों स्टेट गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट्स, कई बार एक सेंट्रल गवर्नमेंट एक तरफ होती है और दो स्टेट गवर्नमेंट्स एक तरफ होते हैं, और कई बार जो मामला होता है वो, अ, अमंग टू और थ्री स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में भी हो सकता है। जैसे, अ, रिवर वाटर को लेकर के है, साउथ के स्टेट्स में हम लोगों ने पढ़ा था कृष्णा रिवर वाटर को लेकर डिस्प्यूट है, तो जो सु-, सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन होगा वो सारे स्टेट्स को, आ, जो भी इन्वॉल्व स्टेट्स हैं, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, कर्नाटका है, इन दोनों को मानना पड़ेगा, राइट। तो ये हो गया हमारा courts have the power to interpret the constitution and the powers of the different levels of the government. अगर किसी इशू को लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट कहेगी नहीं जी ये तो मेरे पावर, मेरा ज्यूरिसडिक्शन है, स्टेट गवर्नमेंट कहती नहीं जी मेरा ज्यूरिसडिक्शन है, जैसे कभी हाल फिलहाल में, आ, government of India and Delhi government के बीच में हुआ था, राइट। तो कोर्ट विल डिसाइड और कोर्ट की बात माननी पड़ेगी। The highest court, I mean Supreme Court, acts as the umpire if dispute arises between different levels of government in the exercise of, in the exercise of their respect, respective powers, right? तो आई होप आप लोगों को ये चीजें क्लियर हैं। Now we'll move to the next slide, and next slide talks about जो हम लोगों ने अभी पांच, we have studied so far five features of federalism, अब हम लोग सिक्स्थ एंड सेवंथ देखने वाले हैं। So sixth feature of federalism is this.
अब देखिए, जैसे हम लोगों ने जो ये फीचर्स पढ़े हैं फेडरलिज्म के सिक्स फीचर्स पढ़े हैं कि जो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हैं वो अलग अलग पावर्स को एक्सरसाइज करेंगे, अपनी ड्यूटीज़ को, रिस्पेक्टिव ड्यूटीज़ को फुलफिल करेंगे। इन पावर्स एंड रिस्पेक्टिव ड्यूटीज़ को फुलफिल करने के लिए फाइनेंस चाहिए, पैसा, राइट। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन में जो फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होते हैं, जो फेडरलिज्म होता है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ही मेंशन्ड होता है कि सोर्सेस ऑफ इनकम क्या होंगे डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट के, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का इनकम टैक्स हो गया, हालांकि जो इनकम टैक्स कलेक्ट होता है वो उसमें स्टेट्स का भी शेयर होता है, राइट। एंड उसके बाद जैसे हम लोगों ने देखा स्टैम्प ड्यूटी हो गई, स्टैम्प ड्यूटी से जो टैक्स आएगा या रोड टैक्स से जो रेवेन्यू आएगा स्टेट गवर्नमेंट्स को जाएगा, राइट। उसी तरह से जो हाउस टैक्स या प्रॉपर्टी टैक्स से जो रेवेन्यू आएगा वो आ, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स होते हैं यानी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस होते हैं उनको जाएगा। तो ये ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाइड है। आइए देखते हैं। तो सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू, हमारा जो नेक्स्ट है वो सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू है। So sources of revenue for each level of government are clearly specified to ensure its financial autonomy. क्योंकि जितने भी पावर्स हैं, जितने भी ड्यूटीज हैं, अगर उनको किया जाना है, पूरा किया जाना है या इंप्लीमेंट किया जाना है तो बिना फाइनेंस के तो होगा नहीं, राइट। तो इसलिए फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी बिल्कुल इंपॉर्टेंट है और बहुत जरूरी है। Now seventh and last feature of federalism is federalism has two objectives. क्या ऑब्जेक्टिव है फेडरलिज्म का? पहला ऑब्जेक्टिव है कि जो नेशन की यूनिटी है वो बनी रहे, राइट, और साथ ही साथ जो डाइवर्सिटी है, लोग अपने अपनी कल्चर को फॉलो कर सकें, अपने रिलीजन्स को फॉलो कर सकें एंड जो उनकी लोकल कस्टम है उसको फॉलो कर सकें। आइए देखते हैं एक बार। तो the federal system has dual objective. ये ये ड्यूअल ऑब्जेक्टिव कौन कौन से हैं? फर्स्ट है to safeguard and promote the unity of the country. Safeguard and promote यानी इंडिया की जो यूनिटी है वो बनी रहे और यूनिटी को हम और स्ट्रॉन्गर कर सकें, right. Safeguard and promote the unity of the country. And दूसरा टू एकोमोडेट रीजनल डाइवर्सिटी। हम लोग अच्छे से जानते हैं कि इंडिया में रीजनल डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है और हर जगह, चाहे ईस्ट इंडिया ले लीजिए, चाहे वेस्ट इंडिया ले लीजिए, चाहे साउथ ले लीजिए, चाहे नॉर्थ ले लीजिए, बहुत ही अलग अलग तरह की लैंग्वेजेस हैं, अलग अलग तरह की कल्चर हैं। तो फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नेंस से क्या होता है कि हम दोनों ऑब्जेक्टिव, यानी हम अपनी कंट्री को यूनाइटेड भी रख सकते हैं, स्ट्रांग भी रख सकते हैं, और at the same time people can practice their culture and religion and language without harming the unity of the country. So जैसा हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया कि इस पे क्या क्वेश्चन बन सकता है, फाइव मार्कर हमारा बन सकता है, डिस्कस और elaborate the key features of federalism. I hope आप लोगों को समझ में आया। चलिए आगे देखते हैं।
आगे इसमें है, ये जो टॉपिक है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे हम लोग समझते हैं अच्छे से। Two aspects are the crucial, two aspects are the crucial for the institutions and practice of federalism. इस पे क्या क्वेश्चन आ सकता है? इस पे क्वेश्चन आ सकता है what are the two crucial aspects for the institutions and practice of federalism. फिर से समझते हैं, क्वेश्चन आ सकता है what are the what are the two crucial aspects for the institutions and the practice of federalism. अगर हम चाहते हैं कि जो फेडरलिज्म है वो सक्सेसफुल हो, और जो अच्छा इंस्टीट्यूशंस का मतलब क्या हुआ? इंस्टीट्यूशंस का मतलब डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट ही तो हुआ, central government, state governments and local self governments, ये इंस्टीट्यूशंस हो गया। अगर वाइल प्रैक्टिसिंग फेडरलिज्म दो चीजें बहुत जरूरी हैं, तब फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट बिल्कुल सक्सेसफुल रहेगा। क्या है देखते हैं। पहला है the governments at governments at different levels should agree to some rules of power sharing, यानी दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट का जो रूल्स ऑफ पावर शेयरिंग है उस पर एग्री करना बहुत जरूरी है। अब स्टेट गवर्नमेंट कहे नहीं जी नहीं तो सारे ये जो पीपल हैं तो स्टेट्स हमारे स्टेट में रहते हैं इसलिए इनकम टैक्स मैं लूंगा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट इनकम टैक्स नहीं ले सकती, या सेंट्रल गवर्नमेंट कहे नहीं जी ये तो पूरी कंट्री हम आ, भारत सरकार के अंडर में है इसलिए रोड टैक्स मैं लूंगा, तो मामला तो गड़बड़ हो जाएगा ना, राइट। दूसरा हम लोग देखते हैं, they should also trust that each would abide by its part of the agreement. Means constitution में जो भी पावर्स का डिवीजन है वो रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स उसको, पावर्स एंड फंक्शंस का जो डिवीजन है उसको respective governments will abide by, उसको मानेंगे, तभी जो है फेडरलिज्म सक्सेसफुल हो सकता है, अदरवाइज बहुत दिक्कत हो जाती है। और कभी कभी हमारे यहाँ भी दिक्कत होती है, राइट, स्टेट और सेंटर के बीच में। उसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, है ना। अब नेक्स्ट जो हमारा सब टॉपिक है इसी में, an ideal federal system has two aspects. तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है what are what are the two aspects of ideal federal system. यानी कोई भी आइडियल फेडरल सिस्टम होगा तो उसमें उसके टू एस्पेक्ट्स होंगे, या ये ये टू एस्पेक्ट्स कौन कौन से हैं आइए देखते हैं। एक तो mutual trust, mutual trust between और among, mutual trust among central government and state government. एक तो म्यूचुअल ट्रस्ट बहुत जरूरी है, तभी फेडरलिज्म कामयाब हो पाएगा। दूसरा क्या है, agreement to live together, agreement to live together. So एक बार हम लोग फिर से देखते हैं इस पे क्या क्वेश्चन बनेगा। इस पे क्वेश्चन बन सकता है what are the what are the two aspects, wait a minute.
हम्म, इस पे क्वेश्चन बन सकता है, what are the, what are the two aspects of an ideal federal system. तो हमने देखा mutual trust and agreement to live together. Now we will move to the next topic, and next topic talks about, next topic talks about types of federations. दोस्तों जैसा कि आप लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, there are two, there are two types of federations. आप लोगों ने अपनी क्लास में ऑलरेडी पढ़ रखा, पढ़ रखा होगा। There are two types of federations, coming together, right? जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, we have coming together, wait a minute, hmm, we have coming together and holding together. बाद वाले का एग्जाम्पल हम लोग हो गए, एंड, uh, कमिंग टुगेदर का एग्जाम्पल यूएसए है। आइए इसे समझते हैं। जैसा कि टर्म से क्या करें, कमिंग टुगेदर मीन्स ढेर सारी छोटी-छोटी यूनिट्स थी या कॉन्स्टिट्यूएंट्स, जैसे कि स्टेट्स, ढेर सारे स्टेट्स थे, they came together and made a big nation, right. देखते हैं इसे, independent states coming together on their own to form a bigger unit. अब जैसे यूएसए का देखते हैं, ये क्या बोलता है, United States of America, United States, there were so many states and they came together and formed a nation, right? So independent states coming together on their own to form a big unit. Why? So that by pooling sovereignty, her states pass sovereignty थी, उन सभी कुछ कॉमन पॉइंट्स पे एग्री किए, by pooling sovereignty and retaining identity. जो पर्टिकुलर स्टेट है उसकी आइडेंटिटी बनी रहेगी, यानी in terms of culture, in terms of geography, in terms of everything, जो लोगों का, जो लोकल लोग हैं वहाँ के, उनकी आइडेंटिटी मेंटेन रहेगी। But at the same time nation, they will come together and form a nation, right? So independent states coming together on their own, nobody is going to force, they come on their own to form a bigger unit so that by pooling sovereignty and retaining identity they can increase their security, right? Now coming together federations कहाँ कहाँ पे, आ, इस प्रेजेंट में मौजूद है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो गया हमारा, स्विट्जरलैंड हो गया, राइट, एंड ऑस्ट्रेलिया। एंड इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इस पे दो तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। एक तो आ सकता है डिस्टिंग्विश और differentiate between coming together and holding together with example, एक तो ये आ सकता है। दूसरा ये थ्री मार्क, थ्री मार्कर होगा अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा, एंड दूसरा क्वेश्चन हो सकता है एक्सप्लेन कमिंग टुगेदर और होल्डिंग टुगेदर विद एग्जाम्पल। तो डिपेंडिंग ऑन, अगर थ्री मार्क्स का है तो आप लोग थ्री थ्री पॉइंट्स लिखिए, अगर टू मार्क्स का है तो टू टू पॉइंट्स लिखिए, या कभी आपसे वन मार्कर में अगर आता है कि एक्सप्लेन कमिंग टुगेदर या होल्डिंग टुगेदर, एक्सप्लेन में तो टू वन मार्कर नहीं आएगा, व्हाट इज कमिंग टुगेदर या give an example of coming together of federation, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, राइट। तो थर्ड पॉइंट हम देखते हैं कमिंग टुगेदर का। In coming together federations all the all the constituent states usually have equal power. जितने भी स्टेट्स आते हैं एक नेशन को फॉर्म करने के लिए, सबकी पावर्स इक्वल होती है कमिंग टुगेदर में, right. And are as strong as federal government, यानी जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स होते हैं, यानी जो स्टेट्स होते हैं, जो प्रोविंसेस होते हैं, वो उतने ही पावरफुल होते हैं जितने की सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, राइट। तो ये हमारे थ्री फीचर्स हो गए कमिंग टुगेदर के। दूसरा है हमारा होल्डिंग टुगेदर। आइए देखते हैं होल्डिंग टुगेदर क्या होता है। होल्डिंग टुगेदर जो कॉन्सेप्ट है टोटली अपोजिट है कमिंग टुगेदर के। समझते हैं होल्डिंग टुगेदर में क्या होता है। व्हेन अ लार्ज कंट्री, यहां पे यहां पे देखिए, यहां पे क्या था, इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे, they decided to come together. यहां पे क्या है, कंट्री लार्ज है and for the convenience of administration उसने डिवाइड किया कि भाई एक सेंट्रल गवर्नमेंट सारी बातों को नहीं हैंडल कर सकती है या नहीं कर पाएगी, बहुत चैलेंजिंग हो जाता है। हम्म, तो उस कन्वीनियंस के लिए when a large country decides to divide its power between the constituent states, constituent states यानी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स या रीजनल गवर्नमेंट्स या स्टेट गवर्नमेंट्स हमारी कंट्री में बोलते हैं, एंड द नेशनल गवर्नमेंट यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो गई। देखिए कॉन्सेप्ट ओरिजिन बिल्कुल अलग है, एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट है। नाउ दूसरा पॉइंट हम लोग देखते हैं, इसके एग्जाम्पल एग्जाम्पल कहाँ कहाँ पे है होल्डिंग टुगेदर का। इंडिया हो गया, स्पेन हो गया एंड हमारा ये बेल्जियम। हम लोग बेल्जियम के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बेल्जियम का भी holding together type of federation है। Now third, in this central government tends to be more powerful, यानी ये जो होल्डिंग टुगेदर होता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ही तो डिसाइड करती है कि भाई एडमिनिस्ट्रेशन में इनकन्वीनियंस हो रही है या लोगों को बेटर फैसिलिटीज दी जा सके, लोगों को लोगों का जो जो भी काम है या जो लोगों की विशेष हैं वो जल्दी से जल्दी फुलफिल की जा सकें या लोगों को मोर कन्वीनियंस कन्वीनियंटली फैसिलिटीज मिलें, तो सेंट्रल ही डिसाइड करता है कि पावर को डिवाइड करने अमंग कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा पावरफुल होगी, है ना। तो हम लोगों ने क्या सीखा, हम लोगों ने ये सीखा आज की वीडियो में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है। आज की वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा है कि what are the key features of federalism. ये पूरे फाइव मार्कर्स में आ सकता है, ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। और ये की फीचर्स कौन कौन से हैं, हम लोगों ने पढ़ा कि टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होता है और जो इनकी ज्यूरिसडिक्शन बिल्कुल डिफाइंड होती है, पावर्स कॉन्स्टिट्यूशन में। ये ये थोड़ा सा ना सेवन पॉइंट लर्न करने में आप लोगों को थोड़ा सा चैलेंजिंग लग सकता है, बट इसको लर्न करना बहुत ही ईजी है। पहले इसको हम ऐसे समझते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या देखा कि two levels of the government होती हैं। ये जो टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती हैं they govern the same citizen, और ये जो टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती हैं उनका ज्यूरिसडिक्शन कॉन्स्टिट्यूशनली कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी लिखा होता है। और उसके बाद तीन पॉइंट हो गया। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि जो फंडामेंटल प्रोविजन होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को वो यूनिलेटरली चेंज नहीं हो सकते। उसके बाद हम लोगों ने ये पढ़ा था कि अगर मान लीजिए कोई डिस्प्यूट हो जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में तो कोर्ट उसको डिसाइड करती है, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों ने छठा ये पढ़ा कि सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू पढ़ा था, और सातवां हम लोगों ने पढ़ा था कि आ, जो फेडरेशंस होते हैं इसके दो ऑब्जेक्टिव होते हैं कि भाई डाइवर्सिटी को एकोमोडेट कर सकें and at the same time हमारा नेशन जो है वो यूनाइटेड बना रहे, स्ट्रांग रहे, है ना। तो ये सेवन फीचर्स थे। उसके बाद हम लोगों ने टू टाइप्स ऑफ फेडरेशंस को पढ़ा, coming together and holding together. Coming together का एग्जाम्पल हो गया United States of America, Australia, and holding together का एग्जाम्पल हो गया हमारा इंडिया हो गया, है ना। और भी कुछ एग्जाम्पल्स इसे हम लोग याद रख सकते हैं। ये दो लाइंस हम लोगों ने मिस कर दिया था, देखते हैं इसे। टाइप्स ऑफ फेडरेशंस में दो लाइंस देख लेते हैं। The exact balance of power between the central and the state governments varies from one federation to the other. जैसा कि हम लोगों ने देखा कि कमिंग टुगेदर में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों इक्वली पावरफुल होती हैं, लेकिन होल्डिंग टुगेदर में क्या है, central government tends to become more powerful. This balance depends mainly on the historical context. यहाँ पे सारे स्टेट्स ने डिसाइड किया कि चलिए आइए मिल करके हम लोग एक बिगर यूनिट, एक कंट्री बनाते हैं। यहाँ पे एक बिग कंट्री ने डिसाइड किया कि for the convenience of administration चलो हम छोटे छोटे यूनिट्स में पावर को बांट देते हैं, right. There are two kinds of routes through which federations have been formed. तो हमारा क्लियर हो गया, coming together and holding together, right. I I hope आप लोगों को समझ में आया। एंड आज के लिए इतना ही। Thank you so much.